हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग जो 2021 का पेपर है उसको हम लोग कम्प्लीटली डिस्कस करेंगे। जो टोटल 100 क्वेश्चन है उनको डिस्कस करेंगे। और उस जो कंप्लीट पेपर डिस्कशन करने का वो उसके पीछे लॉजिक ये है कि आपको एग्जैक्टली पता होना चाहिए कि किस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है, कौन सा क्वेश्चन लॉजिक के बेसिस पे हो रहा है और कौन सा क्वेश्चन एलिमिनेशन के बेसिस पे हो रहा है, प्लस कौन सा क्वेश्चन अनसॉल्वेबल है, मतलब कौन से क्वेश्चन को छोड़ना है, ये भी इंपॉर्टेंट है। और प्लस ये है कि आपको ये भी नोट डाउन करना है साथ साथ में कि किस क्वेश्चन को पी वाई क्यू में एज ए रिसर्च करके आपको डेवलप करना है या फिर किस टाइप के क्वेश्चन को अगेन रिसर्च करना है, प्लस किस आ, कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो वन टाइमर होते हैं, मतलब दे वॉन्ट रिपीट अगेन, तो उनको आपको बिल्कुल छोड़ के जाना है। प्लस किस टॉपिक्स पे या फिर किस थीम को आपको रिसर्च करना है वो हम लोग सब डिस्कस करेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यही आइडिया मेरा कंप्लीट पेपर सॉल्व करने का कि आपको डिफरेंट कैटेगराइजेशन पता लगेगा। अभी आपको क्या हो रहा है कि जो भी यूट्यूब के थ्रू आपको क्या मिल रहा है कि ये ट्रिक्स है, ये टेक्निक्स है, आपको पूरे कंप्लीट पेपर में एग्जैक्टली आपको समझ आएगा कि कहाँ पे कौन सी ट्रिक लगानी है। The moment you see the question आपको एग्जैक्टली पता होना चाहिए कि भाई इस क्वेश्चन में ये पैटर्न रिफ्लेक्ट हो रहा है, ये क्वेश्चन पूछने का ये लॉजिक है, मतलब गेटिंग that. तो आपको उस उस पर्टिकुलरली जोन में आना है। तब आप सौ क्वेश्चन, जैसे जैसे आप सौ क्वेश्चन करोगे ना, मतलब तीन चार पेपर लगाए, पाँच छः पेपर लगाए, तो अराउंड आपको एक ब्रॉडली आइडिया मिल जाएगा कि मुझे जब आ, सिंगल टाइप का क्वेश्चन आता है, जब मल्टी स्टेटमेंट का क्वेश्चन आता है, उनको कैसे अप्रोच करना, आप स्विच करने में एक्सपर्ट बन जाओगे। Got that. And this is the last paper जो हम लोग यूट्यूब पे डिस्कस करेंगे। मैंने एक सेपरेट मेंटरशिप प्रोग्राम स्टार्ट किया है, उसका वीडियो भी आ, मैंने डाल दिया है। तो if you want कि आपको कंप्लीट पेपर अराउंड टेन से लेके ट्वेंटी टू तक, अगर if you want कि उनका डिस्कशन हो, आपको पी वाई क्यू के नोट चाहिए, जो सिक्सटी फाइव प्लस थीम थी उनके नोट चाहिए, तो आप प्लीज़ uh, मेरे टेल, टेलीग्राम चैनल पे जाके जो मेंटरशिप प्रोग्राम के रिगार्डिंग डिटेल्स है वहाँ पे जाके आप देख सकते हो, ठीक है। तो उसमें हमने पूरे कंप्लीट पेपर सॉल्व करेंगे, जो भी अप्रोच है उसको डेवलप करेंगे, क्या क्या पैटर्न है, कोर में जाके चीज़ें समझेंगे, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि कंप्लीट पेपर सॉल्व करने का जो आइडिया है उसमें ये होगा कि आपको एक नॉलेज वाले क्वेश्चन फाइंड आउट करने हैं, कि जो हम जनरली बोलते हैं ना कि आ, लोग thirty five to forty question knowledge के बेस पे करते हैं, तो वो कौन से क्वेश्चन है, लॉजिक और जो कॉमन सेंस के वो कौन से क्वेश्चन है, प्लस कुछ क्वेश्चन होंगे जो अनसॉल्वेबल होंगे। मतलब जैसे मेरे साथ क्या है कि मैं ट्वेंटी वाले पेपर में अराउंड एक क्वेश्चन छोड़ के आया था, वो भी मेरे को छोड़ना नहीं चाहिए था because मैंने क्वेश्चन को पूरा कंप्लीटली रीड नहीं किया था, ठीक है। और इस बार ट्वेंटी टू में मैंने अराउंड एक क्वेश्चन छोड़ा था, I think वो एक दिग्नागा और वो करके स्कॉलर करके था, तो वो क्वेश्चन ऐसा था कि I had no मतलब clue about that particular question, और उसमें कुछ पैटर्न भी मेरे को फाइंड आउट नहीं हो रहा था, तो वो एक क्वेश्चन छोड़ा था। तो आपको क्या करना है कि पहली चीज़ तो ये है कि बहुत कम क्वेश्चन छोड़ने हैं, मतलब फाइव तक क्वेश्चन आप छोड़ सकते हो मैक्स, ठीक है, क्योंकि ऑलमोस्ट हर क्वेश्चन में चीज़ें लगेगी, मतलब हर क्वेश्चन सॉल्वेबल है, try to make it solvable. और ये चीज़ हमने मेंटरशिप प्रोग्राम में अच्छे से हम लोग डिस्कस करेंगे कि हर क्वेश्चन को कैसे जड़ से तोड़ना है, प्लस उसको बनाना कैसे, ठीक है, हो गया। तो अराउंड ये जो पोर्शन है ना, जो लॉजिक और नॉलेज वाला है, ये डुएबल है, ठीक है। और जो 2021 का पेपर है उसमें अराउंड 75 टू 80 क्वेश्चन ऐसे थे जो डुएबल थे, प्लस 15 से 20 क्वेश्चन ऐसे थे जो आई थिंक स्पेसिफिकली थोड़ा मतलब सब्जेक्ट रिलेटेड थे, जैसे स्पोर्ट्स के क्वेश्चन थे तो अगर आपका स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट है तब उनको आप कर सकते हो एक एक्सटेंट तक, ठीक है। जैसे कुछ क्वेश्चन साइंस एंड के उसके थे, केमिस्ट्री के भी थे, फिजिक्स के भी थे, बेसिक साइंस के थे, तो अगर आपका साइंस बैकग्राउंड है तब उसको कर सकते हो, या फिर अगर आपने साइंस पूरी पढ़ी है जो बेसिक साइंस है उसको, तब you can solve those question. But I think जो जनरल हम लोग साइंस एंड टेक्नोलॉजी पढ़ते हैं उसके बेसिस पे वो क्वेश्चन सॉल्व करना थोड़ा बिट ईजी है जो साइंस के बैकग्राउंड के लोग नहीं है उनके लिए, ठीक है। तो मैंने कुछ फिफ्टीन टू ट्वेंटी क्वेश्चन ऐसे हैं तो थोड़ा डिफिकल्ट में, बाकी seventy five to eighty question है जो हमारी, जो भी हम लोग एलिमिनेशन टेक्निक डिस्कस कर रहे हैं, जो भी जनरल चीज़ें हमने डिस्कस करी उसके उसके अंडर ही है, मतलब उसके बियॉन्ड नहीं है। तो गॉट दैट जो मेरा पर्टिकुलरली लॉजिक था कि बीस परसेंट UPSC हमेशा अनप्रडिक्टेबल होती है, तो मतलब ठीक है, मतलब it's okay if you are twenty percent unpredictable, इतना होता है। मतलब एक इंसान में भी पूरा इंसान प्रेडिक्टेबल नहीं होता, वो भी फ्लेक्सिबल होता है, उसमें भी पर्सनल चीज़ें होती है। तो UPSC को भी बीस परसेंट होना है, मतलब वो ठीक है। इस बार जैसे उन्होंने आईआर दे दिया तो अराउंड फोर्टीन क्वेश्चन या थर्टीन क्वेश्चन आईआर के थे, ठीक है, मतलब टेन टू फिफ्टीन परसेंट वो थे अनप्रिडिक्टेबल थे, क्योंकि हर बार आईआर का वो अराउंड एक या दो क्वेश्चन देते हैं, ठीक है, हार्डली तीन क्वेश्चन देते हैं, लेकिन इस बार बारह तेरह क्वेश्चन दे दिए, तो ठीक है, इट्स ओके. लेकिन जो अपना पीछे वाला पोर्शन है ना, eighty to eighty five question, वो डुएबल है, प्लस उसको डुएबल बनाना है और उसको करके आना सॉल्व, ठीक है। तो इस पेपर में हम लोग ये डिस्कस करेंगे। अब इसमें कि आपको नोट डाउन करना है किस टाइप का क्वेश्चन सॉल्वेबल है, किस टाइप का क्वेश्चन नहीं सॉल्वेबल है, किस टाइप के क्वेश्चन को हाथ लगाना है और किस टाइप के क्वेश्चन को बिल्कुल छोड़ देना है, ठीक है। अब दूसरा है कि हम लोग पूरा पेपर सॉल्व करेंगे तो जो सॉल्वेबल है उनको ट्रिक से कौन से होंगे, अनसॉल्वेबल कौन से, वो पैटर्न एक हमने डिस्कस कर लिया, ठीक है। अब यह है कि इस पर्टिकुलर पेपर में मैंने जो येलो मार्क कर रखा है वो नॉलेज से क्वेश्चन होगा, मतलब वो क्वेश्चन कोर नॉलेज का है और that particular question needs knowledge, मतलब अगर आपका नॉलेज अच्छा है तभी वो क्वेश्चन होगा, मतलब बिट एक टेक्निक लग सकती है लेकिन knowledge is superior in those questions, ठीक है। ब्लू वाला मार्क कर रखा है उसमें ट्रिक लगेगी, लाइक उसमें एलिमिनेशन वगैरह जो भी हमने डिस्कस किया है कि जो सिंगल स्टेटमेंट है, डबल है, ट्रिपल है, फोर्थ है, जो फाइव स्टेटमेंट है, सिक्स स्टेटमेंट है, सेवन स्टेटमेंट है, उनमें सब में वो सारा पैटर्न लगेगा, ठीक है, गॉट दैट। तो ये हो गया ब्लू वाला मार्क में। रेड में ऐसा है कि अनसॉल्वेबल है, अगर आपको नहीं पता है, जैसे आर्ट्स बैकग्राउंड के हैं, जैसे वाटर वाला क्वेश्चन था, if you don't know bisphenol का है, if you don't know triclosan है, इफ़ यू डोंट नो, तो उस क्वेश्चन में आ, मतलब कोई ट्रिक लग ही नहीं रही है, मतलब उस क्वेश्चन में छोड़ना इज़ बेटर देन अटेम्प्टिंग। तो कुछ एक क्वेश्चन ऐसे थे इक्कीस वाले पेपर में, इक्कीस वाला paper was more factual in nature, तो उसमें कुछ लाइक उसमें ऐसा हुआ ना कि ट्वेंटी क्वेश्चन के अराउंड थे जो थोड़ा अनसॉल्वेबल थे, मतलब पंद्रह टू बीस क्वेश्चन थे जो उसमें थोड़ा अनसॉल्वेबल थे, मतलब बाकी वाले पेपर्स में अराउंड तुम नाइन्टी तक क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, नाइन्टी टू नाइन्टी फाइव, लेकिन इसमें थोड़ा सा रेशियो ज़्यादा था, ठीक है। तो अब हम चलो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले इकॉनमी है। अब देखो इकॉनमी में हमने ऑलरेडी डिस्कस कर रहा है कि आरबीआई प्लस बैंकिंग सेक्टर उनका फेवरेट है, ठीक है। अब ये देखो, आपको ये क्वेश्चन देखते एग्जैक्ट मतलब माइंड में आना चाहिए कि ये क्वेश्चन जो UPSC पूछ रहा है ना, वो आरबीआई एक्ट पूछ रहा है 1934। मतलब आपको ये मेटा जो कॉग्निशन है, मेटा मेमोरी है जिसको बोल सकते हो, या फिर मेटा अवेयरनेस बोल सकते हो, ये the moment you see the question आपको एग्जैक्टली आनी चाहिए कि भाई ये क्वेश्चन तो नाइनटीन थर्टी फाइव वाले, फोर्टी फाइव, नाइनटीन थर्टी फोर वाले एक्ट का है, ठीक है। अब देखो इसमें इश्यू कहाँ पे होंगे, ऑलरेडी इसने तीन स्टेटमेंट दे रखे हैं, मतलब डबल डबल दो, तीन एंड एक ट्रिपल स्टेटमेंट। हमने ऑलरेडी डिस्कस कर रहा है कि अगर वो पॉल्यूशन का क्वेश्चन है या साइंस एंड टेक का है तब थ्री की प्रोबेबिलिटी है। अगर वो इकोनॉमी का है, जैसे इस बार इन्फ्लेशन इंडेक्स बॉन्ड था, क्रेडिट रेटिंग एजेंसी वाला क्वेश्चन था बाईस में, उस क्वेश्चन में सारों में देखना, मतलब तीन के तीन सही होना एग्जामिनर पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा मतलब एक, एक वो ब्रॉड पॉसिबिलिटी है, ठीक है। तुम तीन को सेफली हटा सकते हो, मतलब now you got to know that कि एक स्टेटमेंट इसमें निकालना मुझे, ये हो गई आपकी एलिमिनेशन, मतलब ये आपका बेसिक नॉलेज हो गया पैटर्न ओरिएंटेड कि भाई इसमें एक स्टेटमेंट गलत है। अब तुम नॉलेज पाओ, नॉलेज में क्या है, the governor of RBI is appointed by central government, ठीक है, मतलब इसमें कोई इशू नहीं है ऐसा कुछ कि भाई आ, कोई एक्सट्रीम स्टेटमेंट हो, ठीक है। The governor of RBI draws his power from RBI act, I think ये स्टेटमेंट सबको पता होगा कि जो nineteen thirty four, thirty four वाला एक्ट है उसी में आरबीआई आया है और जो भी आरबीआई के पावर है जनरली उसी में, ठीक है। जो 1949 वाला एक्ट है this is more of regulating act, तो वो पूरा रेगुलेशन का है। ये ब्रॉड जो आरबीआई की पावर है, फंक्शंस है, जो भी उसका इश्यू डिपार्टमेंट्स है, जो भी उसके पावर्स है, असेट्स है, लाइबिलिटी है, वो सब कुछ उसमें है 1934 वाले एक्ट में। अब तुम आओ इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट में कि certain provision in the constitution of India. UPSC क्या करती है generally, this has been found कि uh, कुछ देते हैं कि this particular term has been defined, तो UPSC जनरली एक कॉन्स्टिट्यूशन का सहारा लेती है कि this according to the constitution of India, according to the मतलब यही कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, या फिर office of profit is defined in the constitution, या फिर uh, ऐसा बोल रखे हैं कि भाई according to the constitution ministries is classified in these these segments. तो वो लोग जनरली एक स्टेटमेंट गलत बना रहे। दूसरा आप एक सोचो कि UPSC को क्वेश्चन आपको ब्रॉड समझ आ गया ना कि जो क्वेश्चन UPSC का देना था वो कहाँ से देना था, 1934 वाले एक्ट से। तो 1934 वाले में एक्ट में जनरली सोचो, कॉन्स्टिट्यूशन में आपने कभी सोच, मतलब ऐसा जनरली हमने नहीं पढ़ा है ना कि भाई उसमें जाके पूछ रहे हैं कि कहीं मतलब गवर्नमेंट जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसके पास राइट है डायरेक्शन इश्यू करने का। आप जनरली आप सोच रहे हो, इसमें मेटा अवेयरनेस को यूज करके आप सोचो कि जो एग्जैक्ट इनको क्वेश्चन पूछना था वो 1934 वाले एक्ट से पूछना था, इन्होंने this particular question, this particular statement उन्होंने घुसाया है अंदर, तब आपको समझ आएगा कि ये दोनों स्टेटमेंट कॉम्प्लीमेंट्री है, मतलब इतना कुछ इश्यू नहीं है कि भाई आरबीआई का गवर्नर ठीक है करता है और पावर भी होती है। और now you came to know that कि एक स्टेटमेंट गलत है, तो इसमें अब आप सोचो कि कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा कहीं है, आपने इतना कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ा भी है, कहीं भी आरबीआई का मेंशन है, मतलब जनरली कॉन्स्टिट्यूशन में वही चीज़ें हैं जो पार्लियामेंट है, जुडिशरी है, मतलब इससे रिलेटेड है, या फिर फंडामेंटल राइट, डीपीएसपी वगैरह।
आरबीआई को डायरेक्शन देना ही मतलब ऐसा कहीं तो पब्लिक इंटरेस्ट में हमने तो नहीं सुना, मतलब जनरली ये स्टैचुरी उसमें होता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट को डायरेक्शन दे सकती है या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट की ये पावर है, ये फंक्शन है, तो इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट को आप सेफली रिमूव कर सकते हो। गॉट that. तो इस टाइप के क्वेश्चन में ये है कि आपकी टेक्निक्स भी लगेगी, थोड़ा बहुत आपका लॉजिक सेंस भी लगेगा, प्लस आपकी मेटा अवेयरनेस भी लगेगी कि जो आरबीआई एक्ट है 1934 उसका क्वेश्चन है और ये चीज़ उसमें, उसमें ही होगी ना, ऑब्वियसली कॉन्स्टिट्यूशन में थोड़ा ना होगी। गॉट that. तो ये क्वेश्चन ऐसे हो जाता, ठीक है। फिर है कैजुअल वर्कर। अब ये थोड़ा बिट डिफिकल्ट क्वेश्चन है, अगर आपको एग्जैक्ट पता होता तो ये क्वेश्चन होता, नहीं तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का थोड़ा सा मतलब वो है कि ट्रिकी क्वेश्चन है। लेकिन एक चीज़ है कि आप तीन को सेफली हटा सकते हो। अब इन तीनों में से अगर आपको एक पता हो कोई भी पर्टिकुलर स्टेटमेंट, तब तुम रिस्क ले सकते हो, लेकिन इतना हमें पता है कि इन तीनों में से एक गलत है, मतलब यहाँ तक अपन पैटर्न में पहुँच सकते हैं। अगर यहाँ पे कुछ भी तुम्हें वल्नरेबल स्टेटमेंट लगे, लूप होल लगे, तो उसको पकड़ के क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। But this question was bit difficult, मतलब एग्जाम मोमेंट में नहीं होता। ये क्वेश्चन I think बहुत ईजी है, रजिस्ट्रेशन का दिया है तो I think basic knowledge से क्वेश्चन हो जाता। मैंने पर्टिकुलरली डाला है कि ये क्वेश्चन नॉलेज का है, ये क्वेश्चन नॉलेज का है, ठीक है। आ, ये है कि मार्केट डिमांड, हाँ डिमांड है गुड की, तो ये I think बहुत ईजी क्वेश्चन है। अब आपको क्या करना है कि जो इन्फीरियर गुड्स है उनका देखना है कि इन्फीरियर गुड्स क्या है। This is how PYQ will get repeated. मतलब कल को क्या पता UPSC ये पूछ ले कि with respect to inferior goods consider the following statements. वो पूछ सकते हैं कि भाई डिमांड बढ़ती है या फिर कंज्यूमर की जो इनकम बढ़ती है तो उसका क्या इम्पैक्ट होता है, वो कुछ भी आपको रिलेशन के क्वेश्चन में उस फ्रेमवर्क में पूछ सकते हैं, ठीक है। फिर आपको ये देखना है कि कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स क्या होता है, ठीक है। फिर आपको जो भी वेबलन गुड्स है उन सब की जो माइक्रो इकॉनमी है उसको पर्टिकुलरली देख के जाना है कि जो भी गुड्स है, पब्लिक गुड्स कौन सी है, प्राइवेट गुड्स कौन सी है, उसके बारे में थोड़ा बहुत बेसिक आइडिया देख के जाना है, सो that कल को क्या पता उस टाइप का क्वेश्चन पूछ ले तो आपका वो निकल जाएगा, ठीक है। गॉट it. ये क्वेश्चन ईजी है और उसका है माइक्रो इकोनॉमी का और नॉलेज बेस पे होगा, ठीक है। फिर ये अर्बन कोऑपरेटिव बैंक हमने इतनी बार डिस्कस करा है, जो 65 प्लस थीम्स थी कि बैंकिंग एज ए सेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। आरबीआई है, आरबीआई से नीचे जो भी बैंक्स है और जो करंट में रहेगा ना वो तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब इस क्वेश्चन पे आओ, मान लिया कि आपको ये चीज़ें तीन स्टेटमेंट है और इकोनॉमी का क्वेश्चन है, तुम तीन को सेफली हटा सकते हो। ये पैटर्न है, मतलब क्वेश्चन बनाने का है। अगर आप सोचो आप एग्जामिनर हो and you are making the question, तो आप इकोनॉमी के क्वेश्चन में एक तो गलत दोगे ना, UPSC गलत दे रही है, मतलब आप अपना अजम्पशन साइड में रखो, जो UPSC कर रही है उसको सोचो। UPSC क्या कर रही है कि जो पोल्यूशन का क्वेश्चन होगा या फिर जो इकोनॉमी साइंस एंड टेक का क्वेश्चन होगा, जनरली उसमें मतलब डी की होने की प्रोबेबिलिटी है, मतलब मैं बोल रहा हूँ जनरली है। अगर 10 क्वेश्चन आ रहे हैं तो 8 में डी, डी की प्रोबेबिलिटी है। लेकिन अगर वो non science and tech and non pollution का क्वेश्चन है ना, तो वहाँ पे उन्होंने एक तो गलत किया हुआ होगा। ये अपना एक बेसिक पैटर्न हमने फाइंड आउट करा है। अब आप आओ कि अब कहाँ पे हो सकता है? वन वन दोनों में कॉमन है, थ्री थ्री दोनों में कॉमन है, मतलब पहले टू देख लो। यूसीबी का बोल रहा है they can issue equity shares and preferential, ठीक है, मतलब इस क्वेश्चन में कोई इशू नहीं है और ये सही भी है, ठीक है। ये आपका नॉलेज से क्वेश्चन होता है more of they were brought under the, ठीक है, banking regulation act through an amendment, ठीक है, इसमें कोई इशू नहीं है, टू थ्री श्योर सही है। अब आप एक चीज़ आओ, पहला स्टेटमेंट देखो, they are supervised and regulated by local boards setup by the state governments. अब एक चीज़ देखो, अगर आपको 1934 वाला एक्ट पता है तो उसमें लोकल बोर्ड्स की पावर वगैरह दी हुई है। दूसरा ये है कि अर्बन कोऑपरेटिव बैंक है तो उसमें कुछ स्टेट गवर्नमेंट का रोल होगा, कुछ जो मल्टी लेवल की बैंक्स है उनमें आरबीआई का रोल होगा। तो इस लेवल पे आप सोच सकते हो कि इतनी बड़ी बैंकिंग सेक्टर में urban cooperative banks are like, मतलब उनका रोल बहुत प्रोमिनेंट है। तो उसमें जो लोकल बोर्ड्स है वो भी स्टेट गवर्नमेंट के रेगुलेशन करना इज़ थोड़ा डिफिकल्ट, मतलब कुछ पैटर्न होगा आरबीआई करती होगी, मतलब आप उस डायरेक्शन में सोच सकते हो, तब जाके ये क्वेश्चन निकलता है कि यहाँ पे कुछ इश्यू होगा। क्योंकि जो ये, ये पर्टिकुलर थिंग है ना, ये आपको सबको पता है कि ये अमेंडमेंट हुआ था and they can issue equity shares and preferential shares, उसमें कोई इशू नहीं है। आपको एक, एक पर्टिकुलर वल्नरेबल स्टेटमेंट फाइंड करना है, the moment you find one, ये निकल जाएगा, ये निकल जाएगा, आपका बी आ जाता। तो अब, अब इस क्वेश्चन से क्या सीखना है, पहली चीज़ तो आपको लोकल बोर्ड जाके देखना है, 1934 वाला एक्ट, ये एक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, और आ, ये और 1949 वाला पर्टिकुलरली ये एक्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको एक बार जाके इनका जो बेर एक्ट है वो पढ़ना है। एंड प्लस ये है कि जो बैंक्स न्यूज़ में है, जैसे स्मॉल फाइनेंस बैंक न्यूज़ में थी तो उस टाइम क्वेश्चन दे दिया, पेमेंट बैंक न्यूज़ में थी तो उस टाइम क्वेश्चन दे दिया उसी टाइम न्यूज़ में, ठीक है। इस बार यूसीबी न्यूज़ में थी उस टाइम तो यूसीबी का क्वेश्चन दे दिया, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है कि जो भी बैंकिंग सेक्टर में जो भी बैंक्स वगैरह न्यूज़ में हो या फिर कुछ ऐसा क्वांटिटेटिव क्वालिटेटिव टूल वगैरह न्यूज़ में हो तो वो क्वेश्चन वो लोग दे सकते हैं, ठीक है, गॉट that. अब ये क्वेश्चन बहुत ईजी था, हमने डिस्कस करा था कि इन्फ्लुएंस्ड बाई और ऊपर से बॉन्ड यील्ड है तो जनरली उसमें सब होता है, और ये क्वेश्चन नॉलेज का है तो आपका वहाँ से हो जाता है, ठीक है। आ, ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन मैंने अब कुछ लोगों के लिए क्वेश्चन डिफिकल्ट भी हो सकता है, प्लस कुछ लोगों के लिए लोग ये क्वेश्चन ईजी भी हो सकता है, depend on your conceptual understanding understanding. But एक चीज़ क्या इंपॉर्टेंट है इस क्वेश्चन में कि UPSC क्या कर रही है, जैसे उन्होंने ट्वेंटी ट्वेंटी में उन्होंने एफडीआई का एक कंसेप्चुअल क्वेश्चन पूछा था, बेसिक क्वेश्चन, ठीक है। फिर 21 में, ये 21 वाला पेपर है तो उन्होंने ये कंपोनेंट पूछ लिया कि क्या क्या उसके कंपोनेंट्स हैं, क्या क्या चीज़ें इंक्लूड होगी। 22 में उन्होंने क्या पूछा, ये जो कन्वर्टिबल बॉन्ड्स हैं, ये एग्जैक्ट क्वेश्चन 22 में आया कि कन्वर्टिबल बॉन्ड्स के फीचर्स क्या क्या है। सोचो मतलब एक पर्टिकुलर टॉपिक से UPSC रिवॉल्व कर रही है, कभी वो लोग नॉर्थ में जा रहे हैं तो कभी साउथ में जा रहे हैं तो कभी वेस्ट में कभी ईस्ट में, मतलब उनका जो थीम है, मतलब अगर उनको क्वेश्चन इंडिया का पूछना है तो वो इंडिया का ही पूछेंगे। अब भले ही वो नॉर्थ का पूछे, साउथ का पूछे या फिर इधर का पूछे, this is your responsibility to cover everything about India if they will ask question, ठीक है। तो अब इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में क्या है, एक चीज़ तो क्या है कि ये थोड़ा बिट डिफिकल्ट क्वेश्चन था, अगर आप दूसरे स्टेटमेंट को समझ जाओगे, क्योंकि टेन परसेंट की लिमिटेशन जो लिमिट है उसके बेसिस पे अगर आपको थोड़ा होता कि सर्टेन कंडीशंस, ये एक पर्टिकुलरली वर्ड दे रखा है, इसके बेसिस पे आपका टू श्योर सही होता, मतलब ये और ये गया, ठीक है, नाउ टू फोर है या वन टू थ्री है, फोर में क्या है? अब एक चीज़ जनरली चीज़ देखो, F D I generally capital instruments में होता है, तो पहला तो सीधा ही सही हो गया, मतलब पहला श्योर है, ठीक है, ये हट गया आपका, ये हट गया, ये हट गया, पहला श्योर है तो ए ही निकल गया। अगर आपको जी डी आर का नहीं भी पता हो, अगर आपका फोर्थ का भी नहीं पता हो, बस आपको फर्स्ट और टू पता हो कि कैपिटल इंस्ट्रूमेंट में जो एफ डी आई का इन्वेस्टमेंट होता है जनरली कैपिटल इंस्ट्रूमेंट में होता है, और ये जो कैपिटल कन्वर्टेबल बॉन्ड्स है ये भी उसमें आ गया, और foreign institutional investment certain condition, हाँ कंडीशन होती है, ठीक है, कोई इशू नहीं है। तो अब ये क्वेश्चन, चलो although this question was more of knowledge oriented question था, बट इसमें टेक्निक्स क्या लगती, मतलब मेरा जो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन डिस्कस करने का मतलब ये है कि इसमें आप सोचो इन्होंने बस एक कंडीशन दी है विद सर्टेन कंडीशन, इसके बेसिस पे ये ऑप्शन सही बढ़ता। अगर इन्होंने डायरेक्टली दे दिया होता तो फिर इश्यू होता। <coughs> मतलब वो इवन वर्ड्स में भी खेल रहे हैं, and you need to know that कि कहाँ कहाँ पे वो खेल सकते हैं। मतलब पहला श्योर सही होगा ना तो आपके दो ऑप्शन सीधे कट गए, गॉट that, उसके बेसिस पे आप आगे बढ़ सकते हो, मतलब मेरा ये कहने का है। दूसरा है कि जैसे इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को अगर आपने गूगल किया होता तो आपका वो क्वेश्चन इस बार जो कन्वर्टिबल बॉन्ड्स का पूछा था वो क्वेश्चन बन जाता, गॉट that. अभी क्या करना, आपको जी डी आर देख के जाना है, क्या पता वो लोग जी डी आर पूछ सकते हैं इस बार, ठीक है। Devaluation of the currency, B O P is the one among the important जो टॉपिक है वो उनका है। और <coughs> इस टाइप के क्वेश्चंस में uh, हमेशा जो एक्सटर्नल सेक्टर है उसमें कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग बिल्टअप करनी है कि जो अप्रिशिएशन होगा, डेप्रिशिएशन होगा, डीवैल्यूएशन होगा, उनका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा एक्सपोर्ट पे, इंपोर्ट पे, इंटरेस्ट रेट से कैसे डिसाइड होती है, आरबीआई का क्या रोल होता है। होलिस्टिकली आपको देख के जाना है कि इंटरनल मैकेनिज्म कैसे काम करते हैं, एक्सटर्नल कैसे काम करते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बहुत ईजी था, मैं मतलब अपने टॉपिक से ही था जो अपने एक्सटर्नल सेक्टर डिस्कस किया है कि जो 65 प्लस थीम थी वहीं से था और नॉलेज से क्वेश्चन हो जाता, ठीक है। आ, ये क्वेश्चन है बहुत ईजी है I think, क्योंकि अब एक चीज़ देखो, इन्होंने बोला कि ब्लैक मनी हो रही है, ठीक है, उसका कंसर्न क्या है। देखो मेन कॉज ऑफ वरी, इनका क्वेश्चन समझो, इन्होंने अगर ब्लैक मनी पूछा है ना तो मतलब उसका जो इम्पैक्ट होगा वो बहुत बड़ा इम्पैक्ट होगा, ठीक है। अब आप उसमें आओ, पर्टिकुलरली ऑप्शंस में आओ, diversion of resources to purchase real estate and investment in luxury housing, कोई मतलब अपसेट स्टेटमेंट है, रिलेवेंट नहीं है। Investment in unproductive activities and purchase of precious, तो प्रीशियस अगर तुम कर रहे हो तो अनप्रोडक्टिव में क्या होगा। और इन्होंने बोला कि ब्लैक मनी का मेन कॉज क्या है, ठीक है, large donation to political parties, ठीक है, ग्रोथ ऑफ रीजनलिज्म, ये क्वेश्चन ही नहीं है, उनका क्वेश्चन इकोनॉमी का है। आप समझ रहे हो, ब्लैक मनी का उन्होंने अगर क्वेश्चन पूछा तो इकोनॉमिकल कंटेक्स्ट में पूछा है। ये ये जो पर्टिकुलर सी टर्म्स है ना, ये पॉलिटिकल टर्म्स मतलब पॉलिटिकल कॉनोटेशन में वो जो पर्टिकुलर स्टेटमेंट है वो फ्रेम किया गया है। लेकिन UPSC ने पूछा ब्लैक मनी इकोनॉमी के कंटेक्स्ट में, गॉट that, तो ये आपका ऐसे रिमूव हो जाता। फिर देखो loss of revenue to the state exchequer due to tax evasion, obviously this this is the one of the Main cause of concern behind black money क्योंकि वो सब कुछ अनऑर्गेनाइज्ड में है। तो वो एक एक काइंड ऑफ़ पैरेलल इकॉनमी चल रही है। गॉट दैट तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि अगर इकॉनमी की टर्म पूछिए तो उसमें जो ऑप्शन हो वो इकॉनमी के रिलेटेड हो। गॉट दैट अब ये चलो इकॉनमी के रिलेटेड है, लेकिन ये नहीं है। तो आपका सेफली क्वेश्चन इजी था बट द थिंग इज़ कि आपको एग्जैक्टली पता हो कि ये क्वेश्चन कैसे कैसे क्यों पूछा UPSC ने। ये डिट्टो आई थिंक 2014 या 2013 में है। ठीक है तो पीवाई क्यू की ये इंपॉर्टेंस है कि ये एग्जैक्टली डिटो क्वेश्चन पूछा हुआ ठीक है। ये एग्जैक्टली डिटो क्वेश्चन पूछा हुआ आई थिंक तीन बार। ये बीस में भी आया हुआ है, उससे पहले आई थिंक सोलह या पंद्रह पे पूछा है, या आई थिंक सत्रह में पूछा एग्जैक्टली मेरे को ईयर नहीं पता बट क्वेश्चन वॉज़ डिटो मतलब कोई एग्जैक्ट इन्होंने वर्डिंग में भी चेंज नहीं करी है, ठीक है। अब ये क्वेश्चन बहुत ईजी है इन्फ्लेशन का है, हमने ऑलरेडी डिस्कस करा है कि इन्फ्लेशन को आपको होलिस्टिकली प्रिपेयर करके जाना है, उसके टाइप्स उसके मेजर्स सब कुछ, तब जाके ये क्वेश्चन आपका हो जाता है। और हमने एक चीज़ और डिस्कस करी थी कि फाइव में जनरली थ्री होंगे तो इन दोनों को आपको फोर को सी और डी को इजीली अपने पैटर्न के बेसिस पे भी हटा सकते हो। गॉट दैट <coughs> आप फिर आते ये ये क्वेश्चन अब देखो, ये क्वेश्चन करंट का भी है प्लस थोड़ा सा डिफ़िकल्ट क्वेश्चन है। डिफ़िकल्ट क्यों है? क्योंकि मेन चीज़ एक हमने देखा होगा जनरली देखा है कि जो फाइनेंशियल मार्केट है, जो सेकेंडरी मार्केट है, उसमें UPSC जनरली क्वेश्चन पूछती है। शेयर मार्केट है, जो भी ये ट्रेजरी बिल है गवर्नमेंट के बॉन्ड है, ये सब कुछ जनरली UPSC पूछ रही है, ठीक है? उनके माइंड में है ये सब चीज़ें। अब एक चीज़ देखो, इसमें लूप होल क्या था? लूप होल हमने जनरली देखा है कि UPSC ऑर्गेनाइजेशन वगैरह जो भी बॉडी है ऑर्गेनाइजेशन जनरली वो गलत दे रहे हैं। अब यहाँ पे देखो C D S L is jointly promoted by Reserve Bank of India and Bombay Stock Exchange ये तुम सेफली अपने पैटर्न के बेसिस पर हटा सकते हो कि यार जो ऑर्गेनाइजेशन जनरली देता है, जैसे हैदराबाद टी ट्री स्टेट से लेके मतलब जो भी है अभी तक दिए हैं ना एक्सेप्ट इस बार वाला जी ट्वेंटी का क्वेश्चन जो जी ट्वेंटी फ्रेमवर्क और पेरिस क्लब का दिया था, वो एक ऑर्गेनाइजेशन का क्वेश्चन अभी तक सही हुआ है पिछले दस बारह साल में। तो उस पैटर्न के बेस पे आप जा सकते हो कि थ्री गलत है। थ्री गलत है मतलब वन श्योर सही है, अब टू पे आ जाओ। अगर आपको टू पता है ना, तब मतलब at least you are in fifty fifty तो ये है कि आपको अगर कुछ भी नहीं पता हो तो एटलीस्ट कुछ तो लगाओ मतलब क्वेश्चन के फिफ्टी फिफ्टी में आओ। फिर तुम जो भी अपना ये है कि लास्ट में रिस्क लो, नहीं लो it's your own problem but है कि आप एटलीस्ट फिफ्टी फिफ्टी में आओ और प्लस ये है कि ये क्वेश्चन मोर ऑफ़ जो करंट था अपना सेकेंडरी मार्केट रिलेटेड वहाँ से क्वेश्चन आया हुआ, ठीक है? ये क्वेश्चन बहुत इजी क्वेश्चन था, मैंने कंप्लीटली एलिमिनेशन के बेसिस पे डाल रखा, हमने इतनी बार डिस्कस किया है। पहले चीज़ तो ये कि डी सीधा हटा दो, क्योंकि आ, वही पॉल्यूशन और नॉन साइंस एंड टेक का क्वेश्चन नहीं है, ठीक है? दूसरा हो कि ब्लू पोल निकालना। अब वाटर क्रेडिट है, क्रेडिट के रिलेटेड है, मतलब वाटर के रिलेटेड कुछ क्रेडिट सिस्टम होगा, मतलब ऐसा कुछ है, ठीक है? इट पुट्स माइक्रो फाइनेंस, मतलब सिमिलर चीज़ बोल रहा है, कुछ ऐसा वेग स्टेटमेंट नहीं बनाया। It aims to enable the poor people to meet their water needs without depending of subsidy, ठीक है? मतलब ये दोनों स्टेटमेंट मोर ऑफ देखो works in the water and sanitation sector, मतलब मोर ऑफ एक कॉम्प्लीमेंट्री है, मतलब एक दूसरे के वो है कॉम्प्लीमेंट्री नहीं बोल सकते बट इनको ये बोल सकते हैं कि सिमिलर स्टेटमेंट है मोर ऑफ़ कि कुछ अलग बात नहीं की है। यहाँ पे भी क्रेडिट की बात है, यहाँ पे भी। प्रॉब्लम कहाँ हो सकती है? लूज स्टेटमेंट है ये, कि under the aegis of W H O and World Bank तो ये एक एनजीओ है, किसी के उसमें नहीं है ऑटोनॉमस ही है। तो UPSC क्या कर रही है कि जो एनजीओ है, उनके क्वेश्चन बिट ज़्यादा दे रही है। जैसे डॉक्टर्स विदाउट बॉर्डर है अमनेस्टी इंटरनेशनल है, फिर वेटलैंड इंटरनेशनल है, फिर तुम्हारा ये इस बार क्लाइमेट एक्शन ट्रैकर है। तो ये सारे मतलब जनरली वो एन है, ठीक है? तो ये लूज स्टेटमेंट है, ये हटाते ही आपका क्वेश्चन बन जाता है। मतलब जो हमने डिस्कस करा है ना डी तो तुम सीधे ही हटा सकते हो, वो हर क्वेश्चन में लगभग बैठ रहा है। गॉट it अब आओ इसमें। हाँ lender of the last resort हमने एक चीज़ और डिस्कस करी थी कि जो ट्वेल्थ वाली मैक्रो है उससे लगभग हर साल चार से पाँच क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है? ये क्वेश्चन डिटो उसी का है, ये क्वेश्चन बहुत ईजी था, हो जाता, ठीक है? R two code of practice हमने आ, उसमें स्टेटमेंट में डिस्कस किया था कि जो आ, इस टाइप के स्टेटमेंट आते सिंगल ऑप्शन होता है मतलब उसमें मल्टी ऑप्शंस नहीं होते तो उसमें हमेशा वर्ड को तोड़ो are to है मतलब आर आर होगा कुछ, इसमें देखो रिस्पॉन्सिबल एंड रिसाइकलिंग सीधा उसमें चले जाओ, और ई वेस्ट का क्वेश्चन UPSC ने तीन बार पूछा है तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि UPSC की थीम क्या है। मतलब इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट कभी प्री में नहीं पूछा तो तुम इसको सेफली हटा सकते हो, ठीक है? अगर सस्टेनेबल प्रैक्टिस पूछी है ना क्रॉप्स में तो वो नाम पर्टिकुलरली दे के पूछता, ठीक है? वेटलैंड का तो तुम्हें पता है, ये सीधा बी और डी तो तुम सेफली हटा सकते हो, तुम चलो इसमें आता सी और ए में प्रॉब्लम फिर इसमें ब्रॉडली जाओ कि यार इनको भी मिलाओ are to ठीक है? रिसाइकलिंग एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी प्लस इसमें ये भी देखो कि ई वेस्ट का इन्होंने ऑलरेडी दो बार क्वेश्चन पूछा है, और UPSC अपने टॉपिक्स के बियॉन्ड नहीं जा रही है। मतलब पहले उन्होंने ई वेस्ट का ये पूछा था कि भाई कौन कौन से जो केमिकल्स है, जो मटेरियल्स है वो आ, निकल रहे हैं ई वेस्ट से। फिर उन्होंने पूछा E P R E P R पूछा था उन्नीस में और ये मटेरियल वाला क्वेश्चन I think सोलह या पंद्रह में पूछा है कि ई वेस्ट में क्या क्या ई वेस्ट कौन कौन सी गैसेस वगैरह है जो जनरेट करता है वगैरह, ऐसा कुछ क्वेश्चन था उसके रिलेटेड। और इस बार R two code of practice पूछ लिया। मतलब e waste is the important topic. अब कल को आपको जैसे ये क्वेश्चन 21 का है, 22 में नहीं आया तो 23 में अगर ई वेस्ट के रिलेटेड कुछ भी हो ना न्यूज़ में इस टाइप का, तो मेक श्योर कि उसको पढ़ के जाओ, ठीक, गॉट that. तो ये क्वेश्चन ईजी भी था, थीम से भी हो जाता, प्लस वर्ड एसोसिएशन से भी हो जाता। हाँ, ये क्वेश्चन बेटी डिफिकल्ट था। डिफिकल्ट ये था कि यहाँ पे उन्होंने थोड़ा सा गेम प्ले किया था लीथल करके, lethal quantities of carbon monoxide into the environment. अब ये है कि लीथल रिलीज नहीं करती, मतलब ये थोड़ा सा पहला एक क्वेश्चन है इन्वायरमेंट का और पोल्यूशन का, जहाँ पे UPSC ने गेम किया, मतलब ऑल थ्री नहीं दिए, तो कुछ ट्रिक्स गलत होगी, कुछ ट्रिक्स फेल होगी, जैसे जी ट्वेंटी वाला क्वेश्चन था इस बार। तो आपको ये है ना कि ये सब चीज़ें मैं क्यों, हम लोग क्यों डिस्कस कर रहे हैं, अगर टेन क्वेश्चन आ रहे हैं ना, अगर आप अच्छे से समझोगे तो सात से आठ क्वेश्चन आप आराम से निकाल पाओगे। कुछ इस टाइप के क्वेश्चन होंगे जो UPSC, मतलब उसमें UPSC गेम करती है, तो it's okay. मतलब आप सोचो कि यार सात आठ क्वेश्चन आपके जस्ट कॉमन सेंस और लॉजिक के बेसिस पे हो रहे हैं, तो it's more than enough, got that. तो ये हो जाएगा आपका आ, ये क्वेश्चन उसके बाद ये क्वेश्चन I think वही है अपना इन्वायरमेंट का है। जनरली आप सोचो कि जनरली डी होगा और ये इजी क्वेश्चन था मतलब सम इंडस्ट्रीज यूज़ UPSC हमेशा मतलब वो करती है कि थोड़ा लीनियंट प्ले करती है। वो ऐसे नहीं बोलते ऑल इंडस्ट्रीज़ यूज़ ठीक है? हो गया सम में मतलब एक ये क्वेश्चन हो गया ब्लू कार्बन वर्ड एसोसिएशन करो ब्लू मतलब ओशियन जैसे हमने कितनी कब से सुना है मतलब बचपन से कि जो अपना अर्थ है प्लानेट वो ब्लू है because of water ठीक है? तो ये क्वेश्चन वहाँ से हो जाता, ज़्यादा वो ही नहीं करना बिल्कुल, ठीक है? ये क्वेश्चन बहुत नॉलेज के ओरिएंटेड होता है UPSC ने ऑलरेडी लिचन्स का पूछा है, ठीक है? तो लिचन से आपको उसमें ये पूछा था कि लिचन्स जो I think जो प्राइमरी सक्सेशन में रोल प्ले करती है uh, वो किसका सिम्बायोटिक एसोसिएशन है? तो आपको उसी मोमेंट में आज जाना चाहिए कि प्राइमरी सक्सेशन में क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है और प्राइमरी सक्सेशन में कौन कौन रोल प्ले करता है। और एक चीज़ इसमें इंपॉर्टेंट क्या है जो मैं डिस्कस करूँगा कि तुम फोर टाइप के ऑप्शंस में एक सीधा हटा सकते हो और फोर सीधा हटा सकते हो। ये ऑलरेडी मैंने उसमें डिस्कस कर रहा हूँ, आप जाके देख लेना, बट ये question more of knowledge oriented है, ठीक है। आ, ये क्वेश्चन ये क्वेश्चन मतलब ऐसे होगा ना कि जैसे तुम सोचो नेचुरल मॉस्किटो रेपेलेंट है, आप सोचो मॉस्किटो को मारने के लिए we need something acidic, मतलब गॉट that. और लेमन ग्रास ऐसा नाम है, अब ऑब्वियसली किसी ग्रास का नाम पड़ता है, मतलब किसी चीज़ का नाम पड़ता है तो किसी किसी मतलब कुछ क्वालिटी के बेसिस पे पड़ेगा ना उसका। जैसे मतलब अगर तुम जैसे ब्रह्मोस है, मिसाइल है, तो कुछ कुछ ऐसी क्वालिटी होगी ना उसकी, एस फोर हंड्रेड है, थार्ड है, आयरन डोम है, तो इनका कुछ ना कुछ क्वालिटीज होगी, उसके बेसिस पे इनका नोमेनक्लेचर होता है। तो तुम जा सकते हो कि लेमन मतलब थोड़ा एसिडिक है और मॉस्किटो को मारने के लिए एसिडिक का नीडेड होता है, तो मतलब उसके बेसिस पे इस ग्रास का नाम लेमन पड़ा होगा और मॉस्किटो रेपेलेंट हो सकता है। This is the probability. और अगर आप इस टाइप की अगर प्रोबेबिलिटी पे खेलते तो आपका क्वेश्चन निकल जाता, ठीक है। ये क्वेश्चन डियाटोमस और साइनोबैक्टीरिया, ये पी वाई क्यू का था, तो वहाँ से क्वेश्चन आपका निकल जाता है। ये बहुत ईजी क्वेश्चन है, मतलब पी वाई क्यू आपको करके जाने एक एक ऑप्शन, मतलब this is the importance of P Y Q, आपको दो नंबर दे देता फोकट का, मतलब जल्दी से जल्दी, ठीक है। इसमें ये प्रॉब्लम आती, ये क्वेश्चन बहुत मतलब अच्छा क्वेश्चन है, इन्होंने ऑलरेडी दे रखा है कि भाई तीन के तीन तो सही नहीं है, मतलब एक पक्का गलत है या दो भी गलत हो सकते हैं, ठीक है, या एक गलत होगा या दो गलत होंगे। अगर आपको पेंगोलियन तो जनरली सब बंदे को पता है, ठीक है, मतलब लगभग जनता को पता होगा कि हाँ भाई ये रोल अप करता है और अपने आप को प्रोटेक्ट करता है, ठीक है, तो तुम सीधा हटा लो। नाउ आप आओ एक में, एक में अगर हेजहोग पता हो, अब देखो इस वर्ड को ब्रेक करो, हेजहोग, हेज मतलब जैसे अगर तुम जैसे मतलब अब इन्फ्लेशन इंडेक्सेस बॉन्ड्स में क्या होता है, तुम हेजिंग करते हो। अगर तुमने कभी मनी शेयर मार्केट में वगैरह पैसा लगाया हो तो जब डाउन जाता है तुम क्या करते हो, डैमेज कंट्रोल करते हो, तो एक तरीके से मतलब हेज कर रहे हो, अपने फंड को हेजिंग कर रहे हो, हेजिंग मतलब अपने आप को बचा रहे हो, तो उस टाइप से मतलब आप सोच सकते हो। बट ये थोड़ी लीस्ट प्रोबेबिलिटी है कि आपको एग्जाम मोमेंट में याद आए। बट ये हेजहोग अगर आप हिंदी में पढ़ते तो जनरली राजस्थान और उधर के मतलब रात में घरों में आता है ये। इसको I think UPSC ने हिंदी में आ, कुछ नाम दिया था पर्टिकुलरली, आप हिंदी भी देख लेना अगर आपको आ, समझ आए तो। ये जैसे हेजहोग, जाक, ये अगर आपको समझ आ जाए तो क्या पता वो मतलब वहाँ से क्वेश्चन बन जाए। ये थोड़ा टिपिकल है, नहीं आएगा मतलब इतना। बट स्टिल आप देख लेना मतलब अगर आपको हिंदी आए तो ठीक है? तो ये क्वेश्चन बिट डिफ़िकल्ट है, मैंने रेड में किया है कि थोड़ा डिफ़िकल्ट है, आप छोड़ भी सकते हो और आप अटेम्प्ट भी कर सकते हो अगर आपको माइंड में ये स्टक हो जाए तो ठीक है? ये question I think one of the easiest question I say या फिर वन ऑफ़ द क्वेश्चन जो सबसे ईजी क्वेश्चन हो जाता। हमने पाँच क्वेश्चन में ऑलरेडी डिस्कस करा है कि तीन का बैठता है। UPSC अभी तक दो तीन क्वेश्चन सही गलत करी है मतलब जिसमें पाँच स्टेटमेंट हो और उसमें तीन सही नहीं हो। एक टर्की स्टेट का था, एक प्लेसेस इन द न्यूज़ था, ऐसा कुछ करके था, और एक I think regulatory bodies वाला था, वो था 2017 में मतलब तीन चार क्वेश्चन थे तीस में से जो डिविएट हुए इस पैटर्न से, ठीक है। अब आओ तुम वन कॉमन है टू फोर और थ्री फोर में देखो। थ्री फाइव में थ्री फाइव में क्या है? इट इज़ लीगली बाइंडिंग हो सकता है मतलब इशू इसमें पर्टिकुलरली स्टेटमेंट में, क्योंकि इसमें ये होगा ना कि लीगली बाइंडिंग ना हो मतलब ये एक प्रोबेबिलिटी रहती है कि लीगली बाइंडिंग ना हो, ठीक है? और दूसरा देखो आप, दूसरे में क्या बोल रहा है? India was one of the ये भी फैक्चुअल हो सकता है कि इंडिया नहीं हो, ठीक है? अब देखो तुम टू और फोर में it endorses a global timeline obviously sustainable development goals है कि 2030 तक होने चाहिए, ठीक है? ये दूसरे में कोई इशू नहीं है। फिर आओ आप फोर में it is endorse by the government big companies and indigenous communities obviously करेगी। इसमें कोई इशू नहीं है मतलब अगर कोई ट्रीटी आई है मतलब जैसे यूएन यूएन का है कि New York declaration on forest इतनी बड़ी चीज़ है तो उसको obviously government companies big company सारे करेगी तो ये क्वेश्चन एलिमिनेशन से हो जाता अपना, ठीक है? अब ये क्वेश्चन थोड़ा डिफिकल्ट था, मैंने डिफिकल्ट क्यों डाला कि जो पोल्यूशन का क्वेश्चन है उसमें जनरली डी नहीं हुआ मतलब इस बेसिस पे। लेकिन दूसरी हमारी ट्रिक ये थी कि जो पाँच स्टेटमेंट होते हैं उसमें तीन सही होते हैं जनरली तो यहाँ पे तुम सोच सकते हो कि फोर कॉमन है। फोर मतलब तुम्हारा पावर प्लांट का। अब उसके बियॉन्ड आप अपना रिस्क ले सकते हो। और ये क्वेश्चन थोड़ा डिफिकल्ट है I would say क्योंकि एग्जाम मोमेंट में ऐसा क्वेश्चन नहीं निकलता मतलब। ठीक है, ये क्वेश्चन डिफिकल्ट था, अगर आपको आता पर्टिकुलरली तभी होता। ठीक है, ये क्वेश्चन बेसिक था, हो जाता आपका। इस क्वेश्चन में अगर आपको सी हॉर्सेज का पता होता, ये पी वाई क्यू है कि ये नहीं है। और हमने दूसरा क्या डिस्कस करा कि फाइव में फाइव नहीं होगा और फोर नहीं होगा, थ्री होगा। ठीक है, थ्री में देखो आप, थ्री में आ गए, दो में आ गए, ये हमारा पैटर्न है। पैटर्न मतलब UPSC इस टाइप से प्ले कर रही है, गॉट दैट. अब now you are left with A and C. A and C में वन कॉमन है, आपको देखने थ्री फाइव और टू फोर। अब देखो टू फोर में क्या है, सी और से, सी आर सोर्स आपको पता है हंड्रेड परसेंट नहीं है, ठीक है, वो फिश है, वो आपको पता है नहीं है डेट्री वायरस, तो आपका हट गया, फोर हट गया, फोर हट गया, ये हट गया, अब सीधा आ गए सी में। मतलब जो हमने अभी तक डिस्कस किया है वो प्रूव भी हो रहा है, गॉट दैट. तो ये बस आपको एक पता होना चाहिए सी होर्स का, बाकी भी पता होता तो हो जाता, ठीक है। ये क्वेश्चन बिट डिफिकल्ट था एग्जाम मोमेंट में, अगर आपको वहाँ पे अगर याद आ जाता और अगर आपने करंट पढ़ा होता तभी होता क्वेश्चन, ठीक है। आ, ये क्वेश्चन बहुत ईजी क्वेश्चन है। इन्होंने बोला स्पीसीज, मतलब एक पर्टिकुलर स्पीसीज का बात नहीं किया हुआ, मतलब ऐसा है ना कि जैसे मतलब होल इंडिया की बात करी हुई है, ऐसे पर्टिकुलरली किसी विलेज या फिर किसी कम्युनिटी की बात नहीं करी हुई है। तो ये पूरा जो ग्रुप है ना, निंड्रियाज का है, फंजाई का है, प्रोटोजोआ का, उसमें अगर एक स्पीसीज भी पाया गया ना जो सिम्बायोटिक रिलेशन का, तो उनका क्वेश्चन मतलब वो हो जाएगा, क्वेश्चन उनका खराब हो जाएगा या फिर क्वेश्चन उनका गलत हो जाएगा, ठीक है। इन्होंने क्या बोला, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप with another organisms मतलब ये क्वेश्चन उसमें है सिंगुलर स्टेटमेंट नहीं है, ये आ, वो है मतलब मल्टीपल स्टेटमेंट वाला है कि निंड्रियाज में कितने सारे स्पीसीज होंगे और फंजाई में कितने फंजाई के स्पीसीज होंगे प्लस प्रोटोजोआ के कितने डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज होंगे। तो क्या पता उसमें एक आध तो सिम्बायोटिक रिलेशन का हो। तो तुम इस वे से सोच सकते हो। UPSC ने इसीलिए दिया ना कि तुम उस प्रैक्टिकल सेंस में जाओ। मतलब अगर नॉलेज से देती ना तो किसी एक पर्टिकुलर प्रोटोजोन का दे देती या फंजाई का दे देती या निंट्रियाज उनका दे देती। UPSC wants you to understand कि हम लोग स्पीसीज पूछ रहे हैं। और ये पूरा एक ब्रॉड क्लासिफिकेशन है स्पीसीज का। अगर आपको बेसिक इतना आइडिया जाता है कि यार इतने सारे स्पीसीज में एक आध तो करता होगा, क्या पता किसी एक का सिम्बायोटिक रिलेशन हो। The moment और जनरली इतने सारे स्पीसीज है तो किसी ना किसी का तो हो सकता है मतलब this is the possibility ठीक है? अगर आप उस डायरेक्शन में सोचते तो आपका क्वेश्चन बन जाता मतलब कोई इशू ही नहीं आता आपको। ठीक है, ये हो गया क्वेश्चन उसके बाद चलते हैं आगे वाले पे। आ, ये प्रोटोजोआ का हो गया। आते ये चौसठ योगिनी I think the most easiest question क्योंकि uh, इन्होंने इस बार भी सोमनाथ का क्वेश्चन दिया था और हमने एक चीज़ डिस्कस करी थी कि ये लोग क्या करते हैं कि जो भी चीज़ें आर्ट एंड कल्चर की न्यूज़ में रहती है ना वो UPSC जनरली पूछती है ठीक है? मतलब जैसे uh, इन्होंने इस बार सोमनाथ टेंपल न्यूज़ में था सोमनाथ पूछ लिया ठीक है? तो इसमें दिखा है कि ओनली सर्कुलर टेंपल यार एक अगर गाँव में भी सर्कुलर टेंपल हुआ ना तभी इनका क्वेश्चन गलत हो जाएगा। टू सीधा हटाऊँ टू हटा दिया आपका क्वेश्चन बन गया ज़्यादा सोचना ही नहीं है वन फोर में। गॉट that ये क्वेश्चन ईजी था। धोलावीरा वाला मैंने बोला था कि हड़प्पा मतलब जो भी अपनी सीरीज़ जो सिक्सटी फाइव थीम्स थी उससे रिलेटेड जो भी न्यूज़ में होना उसको मेक श्योर करो कि वो आपका स्ट्रॉन्ग हो। मतलब जैसे अशोका के रिलेटेड का जो अगर न्यूज़ में चल रहा हो जैसे कॉइन्स उनका फेवरेट है तो इस बार फणम पूछ लिया कॉइन्स मतलब न्यूज़ में जैसे उन्होंने पूछा भी है और coins are the important thing ठीक है? तो ये क्वेश्चन वहाँ से हो जाता है। मतलब जो अपनी थीम्स है ना उनको आपको गूगल करके करंट भी उनका देखना है कि अगर विजयनगर के रिलेटेड कुछ करंट न्यूज़ में हो जैसे नूनीज उस टाइम न्यूज़ में था तभी नूनीज पूछा ठीक है? जैसे फॉरेन ट्रैवलर उनके लिए इंपॉर्टेंट एक टॉपिक है तो उन्होंने वो क्वेश्चन पूछ लिया था फ्रांसिस को बर्नियर वाला क्वेश्चन था I think एक टर्निवियर बर्नियर करके 2018 का क्वेश्चन था ठीक है? ये क्वेश्चन बिट डिफ़िकल्ट था मतलब एग्जाम मोमेंट में थोड़ा लेकिन इससे ये होता था कि फैक्ट्रीज है वो इनकी इंपॉर्टेंट होती है और बाईस में उन्होंने फैक्ट्रीज का क्वेश्चन फिर से पूछ लिया ठीक है? क्वेश्चन वहीं से रिपीटेड हो रहे हैं अलग नहीं है ठीक है? ये क्वेश्चन बहुत ईजी था बस आपको ये कि पहली चीज़ हमने डिस्कस करी थी सिक्स में फोर सही होता है। एक मैं पैटर्न बता रहा हूँ जनरली UPSC क्या कर रही है सात स्टेटमेंट में पाँच सही कर रही है। पाँच क्यों सही कर रही है? क्योंकि दो में वो लोग खेल सकते हैं। गॉट that मतलब दो स्टेटमेंट को एक्सचेंज कर सकते हैं। यहाँ पे देखना सिक्स में फोर दे रही है फाइव में थ्री दे रही है फोर में जनरली फोर का कोई वो है नहीं मतलब टू भी दे सकती है। जनरली पाया गया है कि टू दे रही है। थ्री में है आपके पास वो है कि ऑप्शन है दो भी दे सकती है तीन नहीं देती जनरली एक भी दे सकती है ठीक है। टू में है टू में तो ऑब्वियसली मतलब एक या दो भी सही हो सकते हैं एक में ऑब्वियसली एक हो जाएगा। मेनली आपको देखना है ये ये क्यों दे रही है? क्योंकि सेवन स्टेटमेंट में दो को स्वैप कर सकती है या फिर दो को एक्सचेंज कर सकती है या फिर दो को उल्टा बना सकती है। ये UPSC का पैटर्न है, आप खुद देखना। ये सेवन स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन इस बार जो आया था सोलर फ्लेयर वाला क्वेश्चन उसमें देखो सिक्स फोर स्टेटमेंट इस बार वो आया था अपना नाइट्रोजन फिक्सिंग प्लांट्स वाला 2022 में, ठीक है? ये सेम क्वेश्चन आपको बस इतना पता होता जस्ट एक चीज़ कि जो परमार है, वो राजपूत किंगडम है, वो मिडिवल इंडिया में थे। ये हट गया, ये हट गया। Now you are left with two and four आप सोचो, छह स्टेटमेंट उन्होंने बनाए, उन्होंने ओनली टू ही सही किए होंगे मतलब उनको फोर और एड ऑन करने पड़ेंगे गलत बनाने के लिए। मतलब अगर आप एग्जामिनर हो और आपको छह चीज़ें बनानी है ऑप्शन में तो आप ओनली दो चीज़ें सही बनाओगे और चार चीज़ें गलत बनाओगे। This is the least possibility got that मतलब आप अपने माइंडसेट से सोचो कि अगर आपको एक सिक्स स्टेटमेंट का क्वेश्चन बनाना हो तो आप जनरली क्या करोगे? मतलब फोर तक सही कर सकते हो मतलब सही करोगे जनरली क्योंकि तीन तीन की भी पॉसिबिलिटी है, लेकिन इतनी नहीं है। लेकिन दो की पॉसिबिलिटी कि आपने ओनली दो सही की है this is the most मतलब UPSC जनरली नहीं कर रहा है, वो सिक्स स्टेटमेंट में फोर दे रहा है। तो बस अगर आपको ये पता होता जनरली आप उसमें जा सकते थे बी में सीधा। ठीक है तो उस बेसिस पे ये क्वेश्चन मैं ईजी मान रहा हूँ और ये क्वेश्चन फिर से इस बार जैसे ये राजपूत किंगडम है तो राजपूत किंगडम सारे देखने हैं, इस बार फिर से पूछ लिया, चंदेला है परमार का करके वो जो किसने सेटअप किया था वो चीज़ें पूछ ली थी। ये क्वेश्चन I think मैंने एलिमिनेशन का डाला और वो अपना जो लॉजिक है उसके बेसिस पे डाला है। अगर एक चीज़ देखो, इस क्वेश्चन में हमें क्या सोचना है, the moment you see this kind of question कि जो वुमन की कंडीशन थी वो क्या थी विजयनगर एम्पायर में, ठीक है, आपको एक एक पर्टिकुलर स्टेटमेंट ये मिला है। अब आप थोड़ा सा आइडिया लगाओ कि मतलब वुमन की कंडीशन अच्छी होगी तभी तो UPSC ने पूछा है ना। मतलब UPSC जनरली जैसे क्या पूछती है, जैसे एलिफेंट वाला क्वेश्चन था कि जो लीडर है वो फीमेल है, मतलब कुछ प्रोग्रेसिव है तभी पूछ रही होगी ना। और दूसरा ये है, आप एक चीज़ सोचो कि अगर वो रेसलिंग में है, मतलब आगे है, बहुत ज़्यादा आगे, तो एस्ट्रोलॉजी में भी होगी, मतलब चांसेस है। अगर कोई उस टाइम में अगर रेसलर था तो अकाउंटिंग है, रेसलिंग है और सूट सिंह, मतलब ये दो तो मतलब फ़र्स्ट एंड थ्री तो ऐसा है ना कि मतलब इनकी प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है कि यार अगर रेसलिंग कर रही होगी तो एस्ट्रोलॉजी की भी प्रोबेबिलिटी है। तो मैं श्योर पता हूँ पूरे विजयनगर एम्पायर में अगर एक वुमन भी पाई गई, मतलब एस्ट्रोलॉजर या फिर अकाउंटेंट या फिर सूट सिंह वगैरह उस फील्ड में, तो इनका ऑप्शन गलत हो जाएगा। मतलब इन्होंने इनका लॉजिक समझ रहे हो पीछे का, इन्होंने पूरा वुमन एज ए सेक्टर दिया है। और क्यों दिया है? ऑब्वियसली कुछ प्रोग्रेसिव होगा उस पर्टिकुलर एम्पायर में तभी तो दिया है ना, नहीं तो बाकी सारे एम्पायर का दे देते। मतलब कुछ विजयनगर में वुमन की कंडीशन अच्छी होगी तभी तो दिया है ना, गॉट that. और इनमें कितने, मतलब पूरी जनसंख्या है उसमें अगर एक भी रेसलर पाया गया, एक भी एस्ट्रोलॉजर पाया गया, एक भी अकाउंटेंट पाया गया और एक भी सूट सिंह पाया गया, तो इनका क्वेश्चन गलत हो जाएगा। आपको ऐसे सोचना है, इस डायरेक्शन में जाके सोचना है, गॉट that. ये क्वेश्चन हो जाता, ये क्वेश्चन छोड़ने लायक I think आपका ऑप्शन भी नहीं निकलता, एक ऑप्शन निकल सकता था। ये जो कॉलोनल ये है, ये अपना थियोसॉफिकल सोसाइटी है, तो ये गलत हो जाएगा। मदन पिले में नहीं की थी, वो अदियार में की गई थी। ये एक ऑप्शन अपना स्पेक्ट्रम से हो जाएगा।
बट उसके बियॉन्ड आपको ये क्वेश्चन ऐसे छोड़नी है, ठीक है। ये क्वेश्चन भी अगर आपका ये एनसीईआरटी से हो जाता, गणेश्वर चंद्रकेतुगढ़ एनसीईआरटी का था, बुर्जोम एनसीईआरटी था। मैंने बोला है कि जो old NCERT R S Sharma और सतीश चंद्रा वो पढ़ के जानी है आपको, ठीक है। तो ये क्वेश्चन ईजी था। आ, ये क्वेश्चन बिट डिफिकल्ट था, अगर आपको ये थर्ड स्टेटमेंट पर्टिकुलर पता हो तो आपका बिट इजी बन जाता, मतलब आपका वन आ जाता, टू में फिफ्टी फिफ्टी में आ जाता है। और ये क्वेश्चन अपना विजयनगर से ही था। तो देखो विजयनगर से इन्होंने कितने क्वेश्चन पूछ लिए, एक ऊपर क्वेश्चन पूछा था नीज वाला, एक ये फिर से दूसरा क्वेश्चन, ठीक है, ये दूसरा क्वेश्चन हो गया वास्को डी गामा वाला। तो ये लोग क्या कर रहे हैं, टाइमलाइन भी पूछ रहे हैं, उनकी वुमन की कंडीशन भी पूछ रहे हैं, मतलब एक कॉम्प्रिहेंसिव चीज़ पूछ रहे हैं किसी पर्टिकुलर टॉपिक के रिगार्डिंग। तो मेक श्योर करो कि आप वहाँ पर्टिकुलर टॉपिक के रिगार्डिंग हर चीज़ पढ़ के जाओ, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत ईजी था, एलिमिनेशन से हो जाता। आपने पता है कि भाई आ, एक क्वेश्चन गलत है क्योंकि हमने डिस्कस करा था नॉन पोल्यूशन और वो वाला जो हमने लॉजिक डिस्कस करा है उसके बेसिस पे क्या होगा, एक एक पता है कि आपको तीनों में से एक गलत होगा। यहाँ पे उन्होंने एक फैक्चुअल बनाया कि डाइड इन गोवा, गोवा मतलब गोवा की जगह क्या पता चाइना में मरा हो, कहीं और मरा हो, और एक्चुअली I think China का ही है, ठीक है। बाकी दोनों स्टेटमेंट ईजी है, ये ऑलरेडी मैंने क्वेश्चंस अपने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर रहे थे कि इक्कीस वाले क्वेश्चन में कैसे बेसिक लॉजिक से क्वेश्चन सही होता। अब ये क्वेश्चन कुछ लोग ग्रुप में टेलीग्राम में बोल रहे थे कि मेरे को ये क्वेश्चन कैसे डील अप करना है, ठीक है। अब आप देखो, Mitakshara was the civil law for the upper caste and Dayabhaga was the civil law for the lower caste. इसमें इसमें ये जा सकते हो ना तुम कि यार UPSC ने क्या पता स्वैप किए हो, मतलब <coughs> UPSC जनरली कर रही है कि वो लोग स्वैप करके स्टेटमेंट बना दे रहे हैं, ठीक है। तो उसके बेसिस पे तुम इसको हटा सकते हो सेफली कि यार इसमें कुछ स्वैप वाली कुछ इश्यू हो सकता है, ठीक है। The moment you cross first, now you are left with second and three, ये है। अब आप सेकंड एंड थर्ड में देखो, सेकंड में क्या बोल रहे हैं कि जब मतलब आ, हाँ मतलब जब फादर की डेथ होगी वो एक टाइम लाइन है, उससे पहले मिताक्षरा में तुम्हारी प्रॉपर्टी का जो भी क्लेम है वो सेटलमेंट होगा, और जब फादर की डेथ होगी तो वो आ, जो दयाभागा सिस्टम है उसमें वो होगा, ठीक है। तीसरे में देखो, the Mitakshara system deals with the matter related to the property held by the male members only. ये बिट डिस्क्रिमिनेटरी है। और दूसरा जनरली हमने ऐसा मतलब पाया है कि भाई मेल का ही हो, मतलब एक सेगमेंट का मेल और फीमेल का होना चाहिए। मतलब सेकंड ऑप्शन है ना, this is more rational option कि यार हो सकता है कि यार ऐसा हो कि भाई डेथ के बाद हो सकता हो पापा की तुम्हारा जो भी इनहेरिटेंस राइट्स है उनका डिस्ट्रीब्यूशन हो, बट ऐसा नहीं हो कि भाई मेल मेंबर्स में ही होंगे या फिर दोनों फीमेल और जो both female and male member का। This statement is more of मतलब ऐसा मेड ऑफ स्टेटमेंट है कि बनाया गया हो, तो इसमें थोड़ा प्रोबेबिलिटी लिस्ट है, लेकिन आप पहले को एटलीस्ट हटा सकते हो। दूसरे और तीसरे में अगर आप कामली सोचते हैं तो ये क्वेश्चन बन सकता था, मतलब प्रोबेबिलिटी है कि इस क्वेश्चन के बनने की, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को हम लोग उसमें रखते हैं। ये बिट डिफिकल्ट क्वेश्चन था, अगर आपको आ जाता तो ये हो जाता। और जनरली UPSC हमेशा मैंने डिस्कस किया कि ए ऑप्शन में आपको बिल्कुल नहीं जाना है, सोच के जाना है, मतलब ऐसे रैंडमली नहीं लगाना, क्योंकि हमने जनरली ये जो हस्तीमल है, क्षेमेश्वर है, ये जैसे जैन मॉन्क्स वगैरह उनके रिलेटेड सुने कि यार जैन मॉन्क्स हो सकते हैं, मतलब प्रोबेबिलिटी है, ठीक है।
तो आपको क्या करना है कि एकदम से फ़र्स्ट स्टेटमेंट में नहीं जाना है, ठीक है? आपको सोच के जाना है कि हर स्टेटमेंट में जैसे लिबर्टी का क्वेश्चन पूछा था उन्होंने, जो जो फ़र्स्ट ऑप्शन दिया था उसमें नेगेटिव लिबर्टी का कंसेप्ट उन्होंने एड्रेस किया था, ठीक है? तो आपको अब क्या करना है कि जब भी आप UPSC का क्वेश्चन सॉल्व करो तो ए में आपको डायरेक्टली नहीं जाना है मतलब सोच के जाना है, गॉट that? And दूसरा, इस बार उन्होंने जैन मंक का क्वेश्चन पूछ लिया पीवाईक्यू में 2022 में, कि जैन मंक जो बुद्धिस्ट मंक थे और जो वैष्णव मंक थे, दिग्नागा और वो आर्य देवा वाला क्वेश्चन। तो this is how option also repeated. देखो टेंपल आर्किटेक्ट्स सोमनाथ, कल को क्या पता वो फिलोसफर पूछ ले किसी को। तो UPSC के जो ऑप्शंस में, इवन UPSC जो ऑप्शन देती है ना, वो भी उनके लिए इंपॉर्टेंट है, गॉट that. ये क्वेश्चन I think act का है, तो इजी क्वेश्चन है, इसमें कुछ डिस्कस करने का नहीं है, ये सबसे ईजीएस्ट क्वेश्चन था, ठीक है। अब आपको इस क्वेश्चन में क्या एक इंपॉर्टेंट चीज़ करनी है, क्या देखना है, ये जो वाइस राय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल का ये था ना, ये वॉवल प्लान था। UPSC क्या करती है, किसी और की डेफिनेशन किसी और में डाल देती है। जैसे उन्होंने, आप क्वेश्चन देखना है, कार्बन फर्टिलाइजेशन करके क्वेश्चन 2018 में दिया था, उसमें जो चार डेफिनेशन दी थी वो और ही किसी की थी मतलब। तो आपको अगर किसी पर्टिकुलर थिंग की डेफिनेशन पता हो ना, उसके बेसिस पे आप ऑप्शन भी एलिमिनेट कर सकते हो। जैसे बी एलिमिनेट हो गया, वॉवेल प्लान है, ठीक है, कांग्रेस मिनिस्ट्री रिजाइन हुई थी नाइनटीन थर्टी नाइन में, तो इसके बेसिस पे नाइनटीन फोर्टी टू बढ़ रहा है, मतलब सी और डी आपका सीधा हट गया। Now you are left with A and B, A and D. अगर आपको इतना पता हो कि ये अगस्त रेवोल्यूशन थी तो आपका क्वेश्चन बन जाता है, गॉट that. ये क्वेश्चन I think इस बेसिस पे हो जाता है कि यार गांधी को बहुत पूछते हैं, ठीक है, गांधी को उन्होंने हर बार पूछा है, नेहरू को कभी पीटी में पिछले पंद्रह साल में मैंने नेहरू का कोई क्वेश्चन देखा नहीं है, तो आप नेहरू को सेफली हटा सकते हो कि यार नहीं पूछेंगे ना, कोई मैंने तिलक का अभी तक क्वेश्चन देखा है, सरोजनी नायडू का क्वेश्चन पूछा हुआ और गांधी का। अब इसमें यह है ना कि अगर आपको रिस्क लेनी है तो आप गांधी जी पे लो, क्योंकि Gandhi is the one of the favourite topic for them, ठीक है। तो ये क्वेश्चन ऐसे हो जाता। अब आप सोचोगे कि ये चीज़ें बहुत सर बहुत डिफरेंट है, डिफिकल्ट है, उसमें नहीं सोचोगे यार, आपको थोड़ा तो रिस्क लेना पड़ेगा ना। जैसे उन्होंने एक कल्याण मंडप वाला क्वेश्चन दिया था 2019 में, जिसमें विजयनगर ऑप्शन दिया था। तो ये अगर आपको थीम भी पता हो ना, सत्तर थीम की, यार ये सत्तर टॉपिक है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, हर साल दे रहे, तो एटलीस्ट कुछ रैंडम क्वेश्चन भी आपके बनेंगे। अब ये क्वेश्चन है, आप इतना प्रिपेयर नहीं करके जा सकते, लेकिन आपको इतना पता है कि गांधी उनका फेवरेट है, ठीक है, प्लस नेहरू और बाल गंगाधर तिलक का तो कभी तुमने पीटी में पिछले पंद्रह बीस साल से कभी उन्होंने उनको मैंने देखा ही नहीं है कि उन्होंने क्वेश्चन दिया हो तिलक पे, ठीक है। अब तुम आ गए नायडू और गांधी में, तो प्रोबेबिलिटी उसमें जाओ गांधी में जिसने उन्होंने बार बार क्वेश्चन पूछे हो गांधी जी का, उन्होंने या पीटी या मेंस या पीटी या मेंस, मतलब हर साल क्वेश्चन पूछ रहे हैं, तो इसकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। अगर तुम लगाते तो तुम्हारा सही होता। ये क्वेश्चन बेसिक एनसीईआरटी से, ये क्वेश्चन हो जाता बेसिक है, ये क्वेश्चन हो जाता। अब देखो, अब इस क्वेश्चन के बेसिस पे क्या करना, आपको लीडर्स देखने सारे जो 1905 वाले मूवमेंट के, क्या पता वो इस बार पूछ सकते हैं, ठीक है। जो इंटरिम गवर्नमेंट थे उसके मेंबर देख के जाना है, ये तो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ड्राफ्टिंग कमेटी के मेंबर कौन से हैं कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लस आईएनए के ऑफिसर्स। तो आपको इन तीनों ऑप्शनों को गूगल करके पढ़ के भी जाना है, गॉट that.
आ, ये क्वेश्चन बिट डिफिकल्ट था वहाँ पे, एलिमिनेशन के बेसिस पे हो सकता था तो आपको हो जाता। ये क्वेश्चन बिट डिफिकल्ट था कि रिवर वगैरह है, ये ऑल तो नितिन सिंघानिया में, बट इतना कॉस्ट बेनिफिट नहीं है पढ़ने का, ठीक है। तो ये क्वेश्चन डिफिकल्ट था छोड़ने का। ये क्वेश्चन ईजी था, हमने डिस्कस करा था कि लैंग्वेज डे है तो यूनिसेफ क्यों करेगी, ऑब्वियसली यूनेस्को करेगी, यूनिसेफ तो चाइल्ड के रिलेटेड है, ठीक है। तो ऑर्गेनाइजेशन जनरली UPSC गलत दे रहा है और दूसरा स्टेटमेंट बेसिक स्टेटमेंट है, ठीक है। हाँ, ये क्वेश्चन बहुत ईजी है, हमने डिस्कस भी करा हुआ उसमें 2021 वाले पेपर में कि बेसिक लॉजिक से कौन से क्वेश्चन हुए, आप वो वीडियो जाके देख लेना कि कैसे होगा, ठीक है। पाम ऑयल का हमने डिस्कस करा कि तीन नहीं होगा और एक फैक्चुअल निकालना। फैक्चुअल कौन सा है कि जो पाम ऑयल ट्री है वो नेटिव टू साउथ एशिया है, तो यहाँ पे कुछ गड़बड़ कर सकते हैं कि जैसे शायद साउथ अमेरिका का है, ठीक है, तो यहाँ पे उन्होंने फैक्चुअल बना लिया। देखो the palm oil is raw material for some industries, कोई इशू नहीं है, सम इंडस्ट्री में होता है और ऑब्वियसली ये होता ही है, palm oil can be used. ये दोनों लीनियंट स्टेटमेंट है, ये फैक्चुअल है, तो उसके बेसिस पे आपका one and two and three बन जाता। तो ये क्वेश्चन ऐसे निकालने हैं, ये प्योर एलिमिनेशन का क्वेश्चन है, ठीक है। अगर आपको पता होता तो फिर भी ठीक है, लेकिन एलिमिनेशन से भी ईजिली हो जाएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन थोड़ा बिट डिफिकल्ट था बट ठीक फिर भी हो जाता। ये क्वेश्चन ईजी हो जाता, आपको डीडवाना के बेसिस पे जाना होता, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इंडिया के ग्लेशियर्स, इंडिया के मैंग्रोव एरियाज, जो सेलाइन लेक्स थी और रामसर साइट्स थी, उनको सबको इंपॉर्टेंट करना। UPSC अपने ऑप्शन के थ्रू बता रही हो कि भाई ये ये पेपर, ये भी एक ऑप्शन इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन वंशाधारा ऑलरेडी पूछा हुआ है, ठीक है, और ब्राह्मणी पूछा हुआ, ये दोनों पूछे हुए, इनके बेसिस पे आपका क्वेश्चन निकल जाता। सुबर्णरेखा पूछा हुआ, नागावली नया था, ठीक है। हाँ, ये क्वेश्चन हमने ऑलरेडी डिस्कस करा हुआ कि जो ऑर्गेनाइजेशन है वो गलत देती है, the moment you remove one आपका क्वेश्चन हो जाता। ये क्वेश्चन ईजी है। आ, ये क्वेश्चन ज्योग्राफी का बेसिक ईजी है। ये बायोम का है, मैंने हर हज़ार बार बोला है कि biome is the most important topic. इस, इस पर्टिकुलर पेपर में दो क्वेश्चन आए। This is the only question जो मैंने फाइंड आउट किया है पॉल्यूशन और नॉन साइंस एंड टेक में, जिसमें तीन सही हुए, वो मतलब जिसमें तीनों के तीनों सही हुए। तो यहाँ पे ट्रिक फेल भी होती है, trick fail sometime and it's okay, मतलब it's totally okay कि अगर आपके दस में से सात क्वेश्चन भी बन रहे हैं ना, तब भी आपके चौदह और अगर तीन क्वेश्चन गलत हो रहे हैं, अराउंड बारह मार्क्स दे रहे हैं आपको दस क्वेश्चन में से। I think it's well and good. मतलब सौ सौ का जो क्वेश्चन पेपर आएगा उसमें आपको एक सौ बीस नंबर तक आ जाएंगे, अगर इस वे से भी आप जाओगे तो भी तो वेल एंड गुड है। ऐसे ट्रिक्स फेल होगी, it's good. मतलब ये एक ऐसा क्वेश्चन है जिसमें UPSC ने सब सही दिया हो, जनरली नहीं देती, ठीक है। ये हमने डिस्कस करा था कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप ये पी वाई क्यू भी है, ये भी एग्जैक्ट डिटो पी वाई क्यू है, नहीं भी है तो हमने पता है कि ये और ये गलत है दोनों। UPSC ने क्या दिया था, फायर, फायर और वाटर लिमिट्स का करके एक क्वेश्चन दिया था, ठीक है। अगर फायर के हिसाब से तुम जाओ तो दो यही है ओनली, ठीक है। ये क्वेश्चन पी वाई क्यू का एग्जैक्ट डिटो क्वेश्चन है पी वाई क्यू का, ठीक है। ये क्वेश्चन पी वाई क्यू का है, बस घुमा फिरा के उन्होंने पहले तीन स्टेटमेंट दिए थे, इस बार तीनों को कंबाइन करके क्वेश्चन बना लिया। गॉट that. ये क्वेश्चन ईजी है, I think 2010, 2013, और इस बार 2020 तीन बार क्वेश्चन ये पूछा हुआ है। एग्जैक्ट डिटो क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को जो सबसे बड़ा स्टेटमेंट वो सबसे वलनरेबल स्टेटमेंट फोर हटा दो फोर हटा दो, क्योंकि पाँच में थ्री सही होते हैं, ये हमने डिस्कस कर रखा है। अब इसमें आओ कि आपका फोर कॉमन है और थ्री भी कॉमन है तो फोर और थ्री तो सही है। अब आओ आप पाँच या एक में से चूज़ करना है। पाँच में क्या है? The seeds of the moringa tremulate can be used कोई इशू ही नहीं है। चलो, एक में क्या है? Moringa is a leguminous evergreen tree इसमें प्रोबेबिलिटी हो सकती है कि वो ना हो। ठीक है, ये फैक्चुअल है, ये गलत है, ये भी गलत है कि साउथ एशिया का एंडेमिक नहीं है और जो लीनियट स्टेटमेंट है वो सही है। तो आपको निकालना है, नहीं क्वेश्चन को तो समझना है, ये क्वेश्चन ईजी था, हो जाता। ये क्वेश्चन जो प्रो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है वो ऑलरेडी बीस में दे रखी थी तो माइटोकॉन्ड्रियल डिजीज के रिगार्डिंग फिर से रिपीटेड हो गया। बॉलगार्ड टू अब आप सोचो इसमें क्या लगाती? बी जी वन आपने कॉटन का सुना होगा बी जी टू सुना होगा, ठीक है? और जनरली जो बीटी कॉटन है वो बॉलवॉर्म के अगेंस्ट उसके लिए लाया मतलब उससे लड़ने के लिए। तो बॉलवॉर्म है बॉलगार्ड है मतलब उससे भी वर्ड एसोसिएशन करना है आपको कि यार अब वर्ड एसोसिएशन में मतलब आपको पूरा डेप्थ में घुसना है। ये मैं आपको उसमें जब हम लोग मेंटरशिप प्रोग्राम करेंगे तो उसमें I discuss in detail कि आपको एग्जैक्टली वर्ड को तोड़ना कैसे है, कैसे किस डायरेक्शन में सोचना है, किस पॉइंट ऑफ व्यू सोचे आपके क्वेश्चन को निकाल सकते हो। गॉट that ठीक है, ये क्वेश्चन बहुत डिफिकल्ट था, अगर आप फिजिकल वो फिजिक्स बैकग्राउंड है या फिर उससे है तब क्वेश्चन हो सकता था, बाकी डिफिकल्ट था। ठीक है, सिंथेटिक मीडियम वाला ऑलरेडी रिपीटेड है, UPSC ने पूछा हुआ, यहाँ पे उन्होंने शायद फर्स्ट स्टेटमेंट स्वैप कर दिया, दूसरा सही है। ठीक है, तो यहाँ पे स्वैपिंग हुई है, आप देख लेना इस क्वेश्चन को, ईजी क्वेश्चन है वैसे। ये क्वेश्चन डिफिकल्ट था अगर आपका आर्ट्स बैकग्राउंड है, क्योंकि साइंस वालों के लिए बिट ईजी क्वेश्चन हो जाएगा, और जिनको जिन्होंने साइंस बेसिक साइंस पढ़ी है उनके लिए ईजी है, बट जो भी है। ठीक है, ये क्वेश्चन इजी भी है, थोड़ा डिफिकल्ट भी है अगर आपने पढ़ा होता तो। ये एस टू हमने डिस्कस करा है, talked about in the news. ठीक है, अब जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स इतनी न्यूज़ में कौन सी रहती है? कॉटन रहती है ज़्यादा से ज़्यादा। कॉटन में हमने पता है ऐसा एस टू तो कहीं सुना नहीं है कोई जीन वगैरह। ठीक है, Indian own set navigation system. अब ये देखो, ये नाविक है इंडिया का, नाविक में एस टू कहीं सुना है आपने? आपको ये भी ऐसे भी करना है कि यार जो बी ऑप्शन है ना वो नाविक की बात कर रहा है। ठीक है, नाविक का ऑलरेडी UPSC ने क्वेश्चन पूछा जो I R N S S है अपना, आ, हाँ वो तो नहीं है। Radio collar for wild life trapping UPSC का इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है। Important of spread of viral disease, viral मतलब कोविड ही था उस टाइम, तो हो गया कुछ नहीं है। ठीक है, अब ये क्वेश्चन ट्रिक्लोचन एंड बिस्फेनॉल ऐसे थे कि अगर आपको आते हैं तब वेल एंड गुड, नहीं तो आप छोड़ सकते थे सेफली इनको। मतलब ये दोनों ऐसे क्वेश्चन थे जिसमें कोई ट्रिक नहीं लग रही है। ठीक है, ये क्वेश्चन ईजी था, बेसिक साइंस का था। आ, ये क्वेश्चन ईजी था, पॉलिटी का है, पॉलिटी का मैं नहीं डिस्कस करूंगा। ये क्वेश्चन बहुत डिफिकल्ट था क्वेश्चन था, उस मोमेंट में इतना बनना मुश्किल हो जाता है। ठीक है, ये right to privacy I think तीन चार बार पूछ चुके हैं, ये बहुत ईजी क्वेश्चन था, ये भी हो जाता। हाँ, राइट टू सिटी। अब ये क्वेश्चन ऐसे क्वेश्चन होंगे जो थोड़े बहुत गलत होंगे, तो let it भी गलत भी होने दो। ये क्वेश्चन बिट डिफिकल्ट था, UPSC ने थोड़ा डिफरेंट दिया। ये ईजी था जुडिशियल कस्टडी वाला। आ, इसमें इन्होंने दे रखा स्टेट गवर्नमेंट है जो प्रिजनर्स their own rules. अब आपको अगर पता हो जो भी यूपी के जनरली गुंडे हैं वो गुजरात और उसमें रह रहे हैं, मतलब जो पंजाब वगैरह है उनमें मुख्तार अंसारी से लेके ये सारे, अगर जनरली आपने सुना होगा, तो स्टेट के अपने रूल्स हैं, मतलब जो भी प्रिजनर्स के रिलेटेड, क्योंकि वो स्टेट सब्जेक्ट है, तो ये क्वेश्चन वहाँ से हो जाता है, ठीक है। पहला क्वेश्चन बहुत, पहला स्टेटमेंट बहुत एक्सट्रीम है, दूसरा स्टेटमेंट सही हो जाता। ये क्वेश्चन ईजी है, मैंने ऑलरेडी आपने टेलीग्राम चैनल पर जो भी इन्वायरमेंट के लेजिस्लेशन है वो डाल रखे हैं, प्लीज़ उनको आप एक बार रीड करिए। पेज नंबर 42 80 में है सारे लेजिस्लेशन, उनकी समरी अच्छे से बताई गई है, तो आपका लगभग क्वेश्चन वहाँ से निकल जाएगा और वो बेर एक्ट से नोट्स बनाए हुए हैं, ठीक है, तो वो एक बार गो थ्रू कर लेना। ये बहुत ईजी क्वेश्चन है आर्टिकल 14 का। हम्म, ये फेडरल है, ये सारे इजी क्वेश्चन है, मैं उनको डिस्कस नहीं करूँगा। पॉलिटी के, ये जुडिशरी का क्वेश्चन है, वहीं से आ रहा है क्वेश्चन, ठीक है। सिटीजनशिप का क्वेश्चन ईजी है। ये देखो लिबर्टी को कौन सेफ गार्ड करेगा, इस अब इसने खेला कहाँ पे, इन्होंने यहाँ पे खेला कमिटेड जुडिशरी। कमिटेड को आपको लगेगा ए ऑप्शन में, मैंने हमेशा बोला है ना कि एक ऑप्शन में नहीं जाना है, जैसे डेनिसोवन का क्वेश्चन करके एक दिया था इन्होंने, पहले ही ऑप्शन में दिया था डायनासोर। जनरली जनता क्या सोचेगी कि यार डायनासोर हो सकता है, क्योंकि डेनिसोवन मतलब डायनासोर, ये हो गया अपना वर्ड एसोसिएशन और ये क्वेश्चन निकल गया। लेकिन नहीं, आपको फर्स्ट जो पर्टिकुलर ए स्टेटमेंट होता है उसमें सोचना हमेशा कि उसकी डेप्थ में जाके सोचना है कि एग्जैक्टली यार होगा नहीं होगा, या फिर कमिटेड का मतलब ये भी होता है ना कि वन साइडेड कमिटेड, तो वो क्या पता है मतलब एक साइड बाइज्ड हो, ठीक है, तब जाके ये क्वेश्चन बन जाता है आपका। हाँ, ये क्वेश्चन I think easy है, ये भी ईजी है, ये क्वेश्चन भी ईजी है। देखो कितना ब्यूटीफुल क्वेश्चन बनाया, मतलब ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं बना सकता कि एग्जैक्ट कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस क्या था, ठीक है। ये क्वेश्चन ईजी था, डिटो रिपीटेड है 2020 का, तो पीवाईक्यू करने के ये फायदे हैं। चार पांच क्वेश्चन तो डिटो आए हैं, ठीक है। हल्बी हो क्यों, अब हल्बी आपने हो वगैरह सुना होगा, हो मतलब ऐसे हो ट्राइब, तो आपको समझते ही आना चाहिए कि हो है, हल्बी है, क्यू है, ये नाम ट्राइबल नाम है, मतलब ट्राइबल नेम है, जैसे उलगुलन था, ठीक है, तो वो ट्राइबल नेम है, ठीक है। संथाल रेबेलियन है, संथाल जो वर्ड है, ये इस टाइप के जो कुछ चीज़ें होती है वो आपको वर्ड एसोसिएशन के थ्रू पता चलेगी कि कहाँ, जैसे इस बार गांडीकोटा आया था, ठीक है, गांडीकोटा पापीकोंडा, मतलब साउंड कर रहा है ना कि यार ये लगभग आंध्रा का ही है, मतलब उसी साइड का है, तो आप उसके बेसिस पे कावेरी और तुंगभद्रा को सीधा ही हटा सकते हो क्योंकि वो आंध्रा में जाती नहीं है। गॉट that. Halbi हो क्यों, डांस फॉर्म, डांस फॉर्म तुमने होता तो ऐसा सुना होता। म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, उसमें कुछ ऐसा है नहीं कि भाई ट्राइबल का। प्री हिस्टोरिक केव पेंटिंग्स, कहीं ऐसा नाम सुना नहीं आपने प्री हिस्टोरिक केव पेंटिंग की, आ, मतलब जनरली दूसरे नाम सुने होंगे, मतलब कहाँ कहाँ पे है, लेकिन ऐसे स्पेसिफिक नाम नहीं सुने होंगे, ठीक है। ट्राइबल लैंग्वेजेस कोई इशू नहीं है, ट्राइबल का नाम है, मतलब उससे ये बहुत ईजी क्वेश्चन था अगर आप इसको कामली करते तो। गॉट that. ये भारत रत्न वाला ये ईजी क्वेश्चन था, ये हो जाता। हम्म, ये हमने डिस्कस करा था कि ऑर्गेनाइजेशन गलत देते हैं, तो ये क्वेश्चन हो जाता। आ, ये क्वेश्चन बिट डिफिकल्ट था अगर नहीं आ रहा था तो। ये क्वेश्चन बिट ईजी था अगर आपका क्रिकेट में इंटरेस्ट है तो। और ये क्वेश्चन था हमने डिस्कस करा था कि सिंगल फैक्ट गलत होता है, मल्टीपल फैक्ट सही होते हैं, तो ये क्वेश्चन ऐसे निकल जाता। तो ये क्वेश्चन में हमने ये डिस्कस करा है कि, कि कैसे कैसे कंप्लीट पेपर को सॉल्व करना है। इसमें और भी चीज़ें थी, जैसे मतलब किस टॉपिक को रिसर्च करना है, किस टॉपिक को छोड़ना है, वो सारा हम लोग मेंटरशिप प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for the watching. मिलते हैं अगले वीडियो में।